स्री क्रिश्न कहते हैं मनुस्य को अपने मन और बुद्धी पर हमेशा विश्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि ये बार बार मनुस्य को धोखा देते हैं खुद को निर्दोस मान लेना बहुत बड़ा गुनाह साबित होता है पती पतनी यदि अपने रिष्टे को पवित्र बना कर रखते हैं तो भगवान खुद उत्र के रूप में उनके घर आने की एक्षा रखते हैं मनुस्य की वासना ही उसके उनर जन्म का कारण होती है जो कुछ भी तू करता है उसे भगवान को अरपन करता चल ऐसा करने से सदा जीवन मुक्त का आनंद अनुभव करेगा स्री कृष्ण कहते हैं ग्रोध ब्रहम पैदा करता है और ब्रहम से बुद्धी विचलित होती है जब बुद्धी का विचलान हो जाता है तो तर्ग करने की छमता भी शेंड हो जाती है जब मनुस्य में तर्ग करने की छमता नहीं रह जाती है तो वह पतन की ओर अग्रसर हो जाता है इसलिए क्रोध से जितना हो सके दूर ही रहो प्रकृति के विविरीत कारी करके मनुस्य तनाओ से ग्रसित हो जाता है यही तनाओ मनुस्य के विनास का कारण बनता है इसलिए तनाओ से मुक्त रहने के लिए धर्म और कर्म का मार्ग अपनाना चाहिए जय सिर्कृष्णा